नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah Kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर अगर आपका आधार कार्ड गुम हो चुका है एंड यहाँ पर आपके पास आपका आधार कार्ड नंबर नहीं है एंड यहाँ पर आप अपना आधार कार्ड नंबर जानना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से, तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो में ज़रूर एंड तक बने रहिएगा, because यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप यहाँ पर अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से अपना यहाँ पर आधार नंबर निकाल सकते हैं, जिसके लिए यहाँ पर आज मैं आप लोगों को दो तरीके बताऊँगा। पहला तरीका तो ये है जिसकी मदद से आप यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर की मदद से डायरेक्ट यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर एंड नेम को इंटर करके अपना आधार नंबर अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ले सकते हैं। एंड यहाँ पर जो सेकंड ट्रिक बताऊँगा उसमें यहाँ पर मान लीजिए आपका मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड नहीं है, तब आप कैसे यहाँ पर बिना किसी मोबाइल नंबर के डायरेक्ट यहाँ पर अपने आधार कार्ड नंबर को ले सकते हैं। तो उससे यहाँ पर वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आपके ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर वीडियो में सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कैसे आप यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर की मदद से एंड यहाँ पर अपने नाम की मदद से अपने यहाँ पर आधार कार्ड नंबर को पा सकते हैं। तो जिसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन को ओपन करना है, सर्च के आइकन पे जाना है, टाइप करना है U I D A I and उसके बाद आपको इसे यहाँ से सर्च कर लेना है। जिसके बाद आप यहाँ पर गवर्नमेंट वेबसाइट पर डायरेक्ट पहुँच जाएंगे। जहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको एक पहला ऑप्शन दिखाई देगा गेट आधार का, जिसके नीचे आपको यहाँ पर बहुत से ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिसमें कि आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा रिट्रीव लॉस्ट और forgotten E I D U I D number. तो आपको इस पर सिंपली टैप करना है। उस पर टैप करते ही आपके सामने एक और पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको कुछ बेसिक से डिटेल्स पूछे जाएंगे, जिसमें कि यहां पर आपको देखिए full name, mobile number, email address, यानी कि मोबाइल नंबर या फिर ईमेल एड्रेस है आपके पास, इन दोनों में से कोई एक आप प्रोवाइड कर सकते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ कैप्चा वेरिफिकेशन का एक ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप यहाँ पर आधार नंबर पाना चाहते हैं तो आपको आधार नंबर सिलेक्ट करना है, और अगर आप यहाँ पर इनरोलमेंट आईडी पाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर इनरोलमेंट आईडी सिलेक्ट करके इन सारी डिटेल्स को देना है। तो जल्दी से यहाँ पर मैं डिटेल्स को दे देता हूँ। एंड दोस्तों यहाँ पर जैसे ही हम सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पर देखिए हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी चला जाएगा, जिस ओटीपी को हमें यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ इंटर ओटीपी के ऑप्शन, जहाँ पर देखिए छः अंक का हमें ओटीपी इंटर करना है, यहाँ पर इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर हमें लॉगिन पर क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर ओटीपी को इंटर करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करते हैं, आपका यहाँ पर देखिए लॉगिन सक्सेसफुली हो जाएगा। एंड यहाँ पर देखिए आपके सामने एक पेज ओपन होगा जहाँ पर देखिए आपको दिखाई देगा your U I D send to your register mobile number, यानी कि आपका जो आधार नंबर था वो आपके यहाँ पर रजिस्टर मोबाइल नंबर पर सेंड कर दिया गया है। अब दोस्तों ये तो बात हो गया कि आप कैसे यहाँ पर अपने नाम एंड यहाँ पर और मोबाइल नंबर की मदद से कैसे आप यहाँ पर अपने आधार नंबर को निकाल सकते हैं। अगर दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए आपका यहाँ पर जो है मोबाइल नंबर आपके यहाँ पर आधार से रजिस्टर्ड नहीं है एंड यहाँ पर कैसे आप तब जाकर अपने यहाँ पर आधार नंबर को निकाल सकते हैं। दोस्तों जिसके लिए आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, सिंपली आपको वन नाइन फोर सेवन यहाँ पर यहाँ पर ये गवर्नमेंट का ही नंबर है जो कि unique identification authority of India का नंबर है, जिस पर कि आप यहाँ पर कॉल करके आपको उसमें कुछ बेसिक से डिटेल्स पूछे जाएंगे जो कि सिर्फ आपको यहाँ पर पता होगा। अगर आप उन बेसिक से डिटेल्स को बताने में सही सही कामयाब होते हैं तो ऐसे में यहाँ पर आपको वहाँ भी आपका डायरेक्ट यूआईडी नंबर आपको वहाँ पर मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आप वन नाइन फोर सेवन पर डायरेक्ट कॉल करके भी डायरेक्ट यहाँ पर अपने यूआईडी नंबर को ले सकते हैं। नहीं तो अगर आपके पास यहाँ पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है तो आप यहाँ पर मेरे बताए गए तरीके की मदद से ईजिली यहाँ पर अपने यूआईडी नंबर को पा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए आप यहाँ पर अपने आधार को ई आधार को डाउनलोड करना चाहते हैं तो जिसके लिए यहाँ पर देखिए आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन दिखाई देगा डाउनलोड रेगुलर और मास वर्जन। तो आपको यहाँ पर देखिए डाउनलोड ई आधार वाले ऑप्शन पर टैप करना है एंड इस पर टैप करके आप यहाँ पर ईजिली अपने ई आधार को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।